हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज शुरुआत करते हैं प्यारे से बोगनविलिया फ्लावर्स के साथ, जो मैंने अपने घर में कटिंग से विंटर सॉरी मानसून में ग्रो किया था। तो आज तो बात होने वाली है करी पत्ते के प्लांट के बारे में। मैं सबसे पहले आपको अपना करी पत्ते का प्लांट दिखा लूँ। ये देखिए, इसमें सीड आ गए हैं, यानी विंटर में इसमें सीड आ गए हैं। कुछ सीड काले तक हो चुके हैं और कुछ ग्रीन हो चुके हैं और कुछ रेड मरून कलर या आप कह सकते हो चुके हैं, लेकिन इनमें पत्ता एक भी नहीं। तो के अभी गर्मी के दिन बिल्कुल आ चुके हैं, मार्च का महीना भी मैं आधा तो पूरा ही हो चुका है। अब मैं इनकी ग्रोथ के लिए कैसे इनकी केयर करती हूँ, इनको क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ, इसकी प्रूनिंग कटिंग सब आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो आज करते हैं इनकी हम कैसे देखभाल करते हैं, तो चलिए मैं दिखा दूँ। पहले तो ये मेरे पास पांच कुल पौधे हैं करी पत्ते के, दो यहाँ पर मेरे पड़े हैं गमलों में और तीन और दिखाती हूँ जिनकी आज मैं साफ़ सफाई करूँगी, कटिंग करूँ करूँगी, प्रूनिंग करूँगी और उनकी खुदाई वगैरह करूँगी। तो ये देख सकती हैं, सबसे पहले छोटे से मेरे छः के इंच का, ज़्यादा नहीं मैं कहूँगी छः इंच के गमले में लगा हुआ है, एक मेरा छोटी सी बाल्टी में लगा हुआ है और ये लगा हुआ है बारह इंच के गमले में। लेकिन तीनों कैसे हो गए हैं, जैसे कि आपको पता है कि यानी ठंडी के मौसम जैसे ही आता है ना, ये मैं आपको दिखा रही हूँ छोटे छोटे बेबी, ये देखिए करी पत्ते के विंटर में इसने अपने आप बेबी भी निकाले हैं। तो सबसे पहले तो ये मैं आपको घास और घास दिखा दूँ कितनी सारी विंटर में जमा हो गई है। करी पत्ते में पहला काम हमें यही करना है कि अच्छी तरह इसकी सफाई करनी है। जैसे हमारा पौधा ना कहूँगी मैं कहूँगी चार महीने पूरा डोमेंसी मूड से उठा है, यानी सो कर उठा है, तो अब इसको अच्छे से खाद पानी सब जो उसकी ज़रूरत है ज़रूरत है उसको वो देना है। तो सबसे पहले जितना भी कचरा है ना ऊपर ऊपर से मैं निकाल दूँगी, इसकी अच्छे से सफाई कर दूँगी। तो बिल्कुल जब भी आप ये काम करें ना तो शाम के वक्त ही कीजिए, क्योंकि अभी सुबह में बहुत ज़्यादा गर्मी, हमारे यहाँ की बात करूँ गुजरात की तो नौ बजे इतनी तेज़ धूप हो जाती है ना, बस मैं बता नहीं सकती। तो जब भी आप काम काम करें ना, ये शाम के चार या पाँच बजे करें, इसकी कटाई करनी है या जो भी आपको करना है, खुदाई करनी है। सुबह सुबह करने से क्या हो सकता है कि जड़ों को भी नुकसान पहुंच सकता है और पौधा भी ख़राब हो सकता है। तो बिल्कुल हल्के हाथों से मैं कहूँगी, ज़्यादा मैं गहराई तक नहीं जाऊँगी, हल्के हाथों से मैं इसकी खोदाई करूँगी और जितनी ऊपर से घास निकल रहा है ना मैं निकालने की कोशिश करूँगी, और जो नहीं भी निकल है ना तो धीरे धीरे मैं खुदाई करूँगी और इसी तरह मैं निकालती जाऊँगी। क्योंकि जितनी भी एनर्जी हम जो भी खाद भी देंगे ना तो ये सारे पौधे हमारे खा जाएंगे और करी पत्ते को कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तो हर साल मैं कहूँगी, मैं यानी गर्मी में फरवरी या मार्च में इसी तरह इसकी कटिंग करती हूँ हर साल करी पत्ते की, और साल में एक बार ये मैं इसको सॉलिड खाद देती हूँ मार्च के महीने में। बाकी तो इसको बारह महीने मेरे घर में इसको लिक्विड माना मैन्योर ही मिलता है।
जैसे केले के छिलके हुए या प्याज के छिलके हुए, उनका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाती हूँ, या जो भी घर में सब्जियों के छिलके निकलते हैं, फ्रूट्स के छिलके, तो उनका फर्टिलाइज़र देती हूँ। तो आज मैं इसको सॉलिड खाद देने वाली हूँ। पहले मैं इसकी अच्छी तरह साफ़ सफाई कर दूँगी, जितना कूड़ा कचरा है निकाल दूँगी और इसकी कर दूँगी मैं खुदाई अच्छी तरह। खुदाई करने से एक चीज़ होगी कि इसके अंदर जो है ऑक्सीजन वगैरह ना अच्छी तरह पहुँचती है। तो चलिए मैं इसमें ये दिखाती हूँ, मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है, हमारे यहाँ गोबर खाद तो नहीं मिलती, तो इसमें ज़्यादा नहीं, मैं दो दो तीन तीन मुट्ठी साइड में इस तरह वर्मी कंपोस्ट डाल दूँगी। पानी में अभी नहीं डालूँगी क्योंकि ऊपर से तो ये सूखा लग रहा था, लेकिन जैसे ही मैंने इसकी खुदाई की ना तो नीचे से बिल्कुल ये गीला था। तो शाम ये जो मैं काम कर रही हूँ शाम के पाँच बजे है, तो इसमें अभी भी पानी बहुत भरा हुआ है, तो अभी मैं इसको पानी बिल्कुल नहीं देने वाली। अगर आपके यहाँ पानी सूखा हुआ है, बिल्कुल सूखी हुई मिट्टी है, तो आप उसमें पानी बिल्कुल डाल सकते हैं, लेकिन अभी मैं पानी नहीं डालूँगी क्योंकि कल रात को हमारे यहाँ बहुत तेज़ से बारिश भी हुई है। तो ये देखिए बिल्कुल एक सीधी सी, मतलब मैं कहूँगी एक लंबी सी डंडी हो गई है, तो मैं इसको आज काट दूँगी। अगर हम मैं आपको थोड़ा दूर जाके दिखाती हूँ, क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है और एक हाथ में कैंची है, तो शायद मैं इतना दिखा नहीं पा रही हूँ। ये देखिए मुझे काटने में थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही है क्योंकि मैंने मोबाइल पकड़ा है, तो मैं मेरी बेटी से हेल्प ले लेती हूँ काटने की। लगता है ये सीजर, क्योंकि राना बारिश आना है हमारे यहाँ दो तीन बार हुई है, तो सीजर थोड़ी सी ख़राब हो चुकी है, मुझे नहीं लेनी पड़ेगी। ऊपर बारिश में ये बिल्कुल काली भी हो गई है। तो चलिए इसको ऊपर से सबसे पहले मैं एक ये टिप काट लूँगी, मैं आपको दिखा रही हूँ। बिल्कुल मैंने एक मिनट के लिए बंद किया था, मैंने खुद काटा, मेरी बेटी नहीं काट पा रही थी, तो इसको मैंने ऊपर से काट लिया। अब इसको भी मैं फेंकूंगी नहीं डंडी को। वैसे तो मेरे पास पहले से ही पांच प्लांट हैं, लेकिन मैं इसको भी कोशिश करूँगी इसकी भी मेरी कटिंग वगैरह लग जाए। वैसे अगर आपको कटिंग लगानी हो ना तो बारिश सही मौसम में करी पत्ते की कटिंग के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, कोई भी चीज़ मैं फेंकती नहीं हूँ, कोशिश तो ज़रूर करूँगी। तो ये मेरे पास कुछ साफ पाउडर है जो मैंने ऑनलाइन ख़रीदा था, तो बिल्कुल ऊपर से इसकी टिप पर ना मैं थोड़ा सा बिल्कुल इस तरह उंगली से लगा दूँगी, क्योंकि अभी अभी इसको देख रहे हैं ना जख्म लगा हुआ है, तो शायद गर्मी तेज़ की वजह से ये पौधा ख़राब भी हो सकता है। ऊपर से इसकी जो टिप है ना वो काली पर का ख़राब भी हो सकती है। तो ज़रूरी नहीं आप ना सिर्फ साफ पाउडर है तो साफ पाउडर ही लगा सकते हैं, बिल्कुल नहीं। अगर घर में जो हल्दी निकलती है, किचन में दालचीनी होती है, तो आप चाहे तो हल्दी दालचीनी सब लगा सकते हैं, जो भी आपके पास है। मेरे पास फ़िलहाल साफ पाउडर ऊपर पड़ा था टेरेस पर, तो इसी तरह मैं सब इसकी देखिए अभी कैमरा ऑन है तो मैं सारे पौधों की एक साथ गमलों की खुदाई नहीं कर सकती। तो जैसे मैं यहाँ अपनी कैमरा रखूँगी सारे पौधों की इस तरह मैं रोज़ पाँच पाँच छः छः जितने मेरे पास गमले हैं गर्मियों के तो उनकी मैं इसी तरह सफ़ाई करने वाली हूँ और कटाई शटाई करके सारे पौधों की उसमें डाल दूँगी कंपोस्ट। तो बिल्कुल अगर आप चाहते हैं कि आपके पौधों में करी पत्ते का पौधा बहुत तेज़ी से बढ़े और अच्छा सा घना हो जाए तो ये आपको काम करना है। आप जितनी चाहे पुनिंग चाहे थोड़ी सी भी कटाई कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा कटाई करनी है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी मैं वही सोच रही हूँ, मेरी बेटी वही बोल रही है, मम्मी इसमें बहुत सारे पत्ते हैं, इसकी कटाई करें कि नहीं? तो चलिए कर ही लेते हैं। वैसे तो इसमें बहुत सारे पत्ते हैं, लेकिन बिल्कुल ये ब्रांच देख रहे हैं ना, बिल्कुल पतली पतली सी है। तो मैं सोच रही हूँ इसको भी मैं थोड़ा घना करने के लिए थोड़ी थोड़ी कटाई कर लेती हूँ। वैसे भी करी पत्ते की ज़रूरत है नीचे तो हमारे घर में काम आ जाएगा जाएगा किचन में तो थोड़ी थोड़ी सी कटाई कर लूँगी ना तो यहाँ से क्या होगा, दो ब्रांच काटी है तो वहीं से ये चार ब्रांच हो जाएँगी। और बिल्कुल ये पतला पतला सा लग रहा था और जितना भी करी पत्ता है ना, मैं ये ले लूँगी क्योंकि मुझे नीचे घर में बहुत हमारे यहाँ करी पत्ता यूज़ होता है। तो ये जितनी भी कटिंग मुझसे लगती है, दो, तीन, चार छोटी छोटी कटिंग मैं लगा दूँगी। अब फ़िलहाल यहाँ तो नहीं लगाऊँगी, इसके लिए मैं एक अलग से गमला बनाऊँगी। ये दिखा दिखा रही हूँ ऐसे ही कि कैसे इसमें लगाती हूँ। इसको नीचे से फ़िलहाल तो कटिंग करनी पड़ेगी अच्छे से, फिर इसमें साफ़ पाउडर लगाऊँगी और अच्छे से किसी दूसरे गमले में इसकी मैं कटिंग लगा दूँगी और रख दूँगी शाम में। और ये जितने गमले भी मैं दिखा रही हूँ ना, इनको भी करीबन चार से पाँच दिन में इसी तरह शाम में रख रही हूँ, क्योंकि अभी अभी मैं कहूँगी एक तरह का इसका ऑपरेशन ही हुआ है, क्योंकि बेचारा अभी सो कर उठा था तो इसकी हमने कटाई कर दी, ऊपर से इसकी खुदाई वगैरह सब कर दी तो थोड़ा सा हमने इस पौधे को डिस्टर्ब कर दिया है। तो इसको मैं अभी पानी नहीं दूँगी, इसको मैं शाम में रखूँगी, करीबन एक हफ्ता मैं इसको शाम में रखूँगी और धीरे धीरे करके जाना धूप में लेके आऊँगी। और मैं बिल्कुल आपको पंद्रह दिन एक महीने के बाद जब मैं अपना वीडियो दिखाती हूँ ना तो इसकी मैं आपको ग्रोथ ज़रूर दिखाऊँगी। आप खुद इसकी ग्रोथ देखिएगा कितनी अच्छी हो गई है। तो चलिए ये सोच रहे हैं, मेरी बेटी बोल रही है थोड़े तो पत्ते रहने दो मम्मी, काटो मत, क्योंकि ये थोड़ा सा मुझे प्यारा लग रहा था करी पत्ते का प्लांट, लेकिन इसकी तो मैं कटाई करने वाली हूँ बिल्कुल। अभी ये टकला होने वाला है, बिल्कुल पतला सा। तो आज के लिए इतना ही, बाय।